Hello and welcome to Telly Express, your one stop destination for all entertainment news. और दोस्तों, हमारा indian idol 13 का क्यूटेस्ट कपल, जी हाँ, Rishi सिंह और Bidipta, ये दोनों अब लगभग हर सेलिब्रिटी के और हर स्टार के लाडले बन चुके हैं, जिसको देखो हर कोई इस कपल को बहुत सारा प्यार दे रहा है। वहीं पर अब इन दोनों को एक साथ बुलाया है अमिताभ बच्चन ने अपने घर पर। जी हाँ, बिग बी ने खुद Rishi और Bidipta को कॉल करके दोनों को साथ में उनके घर आने के लिए कहा है। और ये Rishi और Bidipta के लिए तो बहुत खुशी की बात थी, क्योंकि बिग बी से मिल पाना हर किसी की किस्मत में तो नहीं होता है। वेल, दोस्तों, अमिताभ बच्चन ने क्या कहा Rishi और Bidipta को कॉल करके और उन्हें घर पर बुलाने की वजह क्या रही, बताएंगे आपको आज की इस रिपोर्ट में। लेकिन उससे पहले करें चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को करें लाइक और शेयर। कल दोस्तों, हमारे प्यारे बिग बी यानी कि अमिताभ बच्चन ने खुद कॉल करके Rishi और Bidipta से उनके घर आने के लिए कहा। और ये बात सुनकर Rishi और Bidipta दोनों की ही खुशी का तो ठिकाना ही नहीं था, क्योंकि इनके लिए बहुत मान की बात है कि अमिताभ बच्चन ने उन्हें खुद कॉल करके बुलाया है अपने घर पर। वेल दोस्तों, खबर ये है कि होली का त्योहार आने वाला है और इसी बात पर अमिताभ बच्चन ने अपने घर पर बहुत बड़ी पार्टी रखी है। और इसी खास त्योहार पर अमिताभ बच्चन ने Rishi और Bidipta को अपने घर पर पार्टी के लिए बुलाया है। जी हाँ, उन्होंने उन्हें खुद कॉल किया और ये कहा कि होली की खुशी में तुम दोनों मेरे घर पर जरूर आना और इस खास अवसर पर एक दो गाना तो हो ही जाएगा। हाँ दोस्तों, इतना ही नहीं, अमिताभ बच्चन ने उन्हें ये भी कहा कि तुम खाना भी मेरे साथ यहीं पर खा के जाना। दोस्तों, ऐसा बहुत कम ही होता है कि कोई बड़ा सेलिब्रिटी किसी कंटेस्टेंट को अपने घर पर या किसी त्योहार पर अपने फंक्शन में बुलाए, लेकिन हमारा ट्रेंडिंग कपल इतना फेमस और इतना प्यारा बन चुका है सबके लिए कि उन्हें अमिताभ बच्चन ने खुद कॉल करके बुलाया है। वेल, दोस्तों, आपको ये खबर सुन के कैसा लगा और इसके बारे में आपका क्या कहना है, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। वीडियो को करें लाइक और शेयर।